नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। इस साल के होली की उमंग भर देगी छह राशि वालों की ज़िंदगी में समृद्धि के रंग, मिल जाएगा अपार धन, भाग्य होगा सातवें आसमान पर। जी हाँ दोस्तों, 24 मार्च को होली का उत्सव आ रहा है। वसंत ऋतु के स्वागत के लिए इसे मनाया जाता है। रंगों वाली होली से एक दिन पहले होलिका दहन करने की परंपरा है। रंग वाली होली को राधा कृष्ण के प्रेम की याद में भी मनाया जाता है। होली पर्व को मनाए जाने के अलग-अलग घटनाक्रम शास्त्रों में बताए गए हैं। वैदिक काल में इस पर्व को नवानिष्ट यज्ञ कहा जाता है। एक अन्य मान्यता के अनुसार भगवान शिव ने क्रोध में कामदेव को इस दिन भस्म कर दिया था। एक और मान्यता है कि हिरण्यकश्यप की बहन होलिका की स्मृति में ये पर्व मनाया जाता है। होली के दिन होलिका दहन से पूर्व अग्निदेव की पूजा का विधान है। अग्निदेव पंच तत्वों में प्रमुख माने जाते हैं, जो सभी जीवात्माओं के शरीर में अग्नि तत्व के रूप में विराजमान रहते हुए जीवन भर उनकी रक्षा करते हैं। अग्निदेव सभी जीवों के साथ एक समान न्याय करते हैं, इसलिए सनातन धर्म को मनाने वाले सभी लोग अग्निदेव द्वारा ताप के बदले उन्हें शीतलता देने की प्रार्थना करते हैं। इस साल होली पर वृद्धि योग, अमृत सिद्धि योग, सर्वार्थ सिद्धि योग और ध्रुव योग बनने जा रहे हैं। वृद्धि योग में किए गए काम आपको लाभ देते हैं। ये योग व्यापार व्यवसाय के लिए काफ़ी फायदेमंद माना जाता है। सर्वार्थ सिद्धि योग में किए गए शुभ कार्यों से पुण्य प्राप्त होता है। साथ ही ध्रुव योग से चंद्रमा और सभी राशियों पर अच्छा प्रभाव पड़ता है। इसके अलावा इस होली पर बुध गुरु आदित्य योग भी बनने जा रहा है। इस योग में होलिका पूजा करने से घर परिवार में सुख शांति बनी रहती है और संतान को दीर्घ आयु प्राप्त होती है। होली का त्योहार इस साल 24 मार्च को है। इससे 8 दिन पहले से होलाष्टक शुरू हो रहे हैं। होली से पहले के ये 8 दिन बहुत खास माने जाते हैं।
कहा जाता है कि आठ दिनों में ग्रहों की स्थिति उग्र होती है। ग्रहों की स्थिति ठीक न होने से इन आठ दिनों में कोई भी शुभ कार्य न किए जाते हैं। होलाष्टक भक्त प्रहलाद के वो दिन माने जाते हैं जब हिरण्यकश्यप ने उन्हें यातना दी थी। ऐसा कहा जाता है कि होलाष्टक में विचार नकारात्मक बने रहते हैं। ये समय सकारात्मक रहने का होता है। अच्छी किताब पढ़ें, सत्संग करें, साधु संतों के प्रवचन सुनें, मंत्र जप के साथ ही ध्यान भी करेंगे तो नकारात्मकता दूर हो सकती है। इस त्योहार को बुराई पर अच्छाई की जीत के रूप में मनाया जाता है। होलाष्टक के दौरान आठ ग्रह उग्र रहते हैं और फिर होली का शुभ पर्व आता है, यानी खराब समय जाकर एक नई सुबह आती है जो खुशियां लेकर आती है। आपको बता दें, पंचांग के अनुसार होलिका दहन के लिए 24 मार्च की रात ग्यारह बजकर तेरह मिनट से देर रात बारह बजकर सात मिनट तक का शुभ मुहूर्त है। शास्त्रों के अनुसार सूर्यास्त के बाद ही होलिका की पूजा कर उसे जलाया जाता है। होलिका दहन के दिन भद्रा भी लग रहा है। FalgunPurnima को होलिका दहन और इसके अगले दिन होली मनाई जाती है। FalgunPurnima तिथि 24 मार्च को सुबह नौ बजकर चौवन मिनट से शुरू होगी। वही इस तिथि का समापन अगले दिन यानी 25 मार्च को दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट पर होगा। होली इसी दिन मनेगी। ऐसा ही कुछ होने जा रहा है। छह राशि वाले जातकों की जिंदगी में ये जातक इस शुभ पर्व पर मालामाल हो जाने वाले हैं। तो आज की वीडियो में हम जानेंगे कि ये होली किन राशियों की जिंदगी में खुशियों के रंग भरने वाली है। साथ ही बताएंगे कि शुभता बढ़ाने के लिए इन राशियों के लोग किस रंग से होली खेलें। इस बार की होली खोलने वाली है जिनके किस्मत के द्वार, उनमें सबसे पहली राशि आती है मेष राशि। इस समय पर बन रहे ग्रह योग आपकी दशा बदलकर सही दिशा में आपको ले जाने वाले हैं। सबसे ज्यादा असर आपके आर्थिक पक्ष पर पड़ेगा। धन संपत्ति से जुड़ी सारी समस्याएं अब खत्म होने वाली है। आपका कोई अपना इसमें अहम भूमिका अदा करने वाला है। धन की चिंता अब आप भूल जाइए, लेकिन अपनी जिम्मेदारियों को सतर्कता से निभाना ना भूलें। नौकरी पेशा जातकों के लिए ये पर्व काफ़ी अनुकूल साबित होगा। नौकरी पेशा जातकों को मनपसंद नौकरी मिलने के आसार दिखाई दे रहे हैं। व्यापार व्यवसाय जातकों को भी इस अवधि में ज़्यादा मुनाफा मिलने के योग हैं, लेकिन इस दौरान निवेश करने से बचें। कामकाज को लेकर यात्रा के योग हैं। ये यात्रा अच्छा लाभ दिलाएगी। नए रिश्ते बनेंगे, मित्र परिवार बढ़ेगा, खुशियों भरा माहौल रहेगा और ऐसी सकारात्मक मानसिक स्थिति योजनाओं का ढांचा बनाने के लिए सबसे उत्तम होती है। कोई सुखद समाचार परिवार की खुशियों में चार चांद लगा देगा। मेष राशि के स्वामी मंगल हैं, तो आप गुलाबी, लाल या पीले रंग से होली खेलें, ये बेहद ही शुभ रहेगा। दूसरी भाग्यशाली राशि है कन्या राशि। कन्या राशि के जातकों को ये पर्व कई तरह से आर्थिक विकास प्रदान करने में सहायक साबित हो सकता है। आमदनी का प्रवाह निरंतर बना रहने वाला है, लेकिन अधिक खर्च परेशान कर सकते हैं, इसलिए समझदारी से खर्च करें। आपकी लगन और काम के प्रति निष्ठा अब रंग लाएगी। उच्च अधिकारियों की प्रशंसा के पात्र बनेंगे। आकस्मिक लाभ से आपकी आर्थिक स्थिति में उत्तम बदलाव आएगा। विवाहित जातकों को अपने वैवाहिक जीवन में मिश्रित परिणाम हासिल होंगे। मित्र परिजनों के साथ अच्छा समय बिताएंगे। जो छात्र विदेश जाने को लेकर गंभीर हैं या शिक्षा के लिए घर से दूर जाना चाहते हैं, उनके लिए ये समय अनुकूल रहने वाला है। कन्या राशि के स्वामी बुध हैं। कन्या राशि के लिए हरा, आसमानी, नीला रंग होली में अधिक सौभाग्य दिलाएगा। आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ज़रूर दबाइएगा। अगली भाग्यशाली राशि है मकर राशि। मकर राशि के जातक जो बड़े समय से साढ़े साती के कारण परेशानियों से जूझ रहे थे, उनके लिए विपत्तियां भरी स्थिति के बाद खुशियों की दस्तक देने वाला इस वर्ष का होली का त्योहार रहेगा। होली से आपकी आर्थिक स्थिति में जबरदस्त सुधार देखने को मिलेगा। एक से अधिक माध्यमों से आप धन कमाने में सफल रहेंगे। इस दौरान पैसा कमाने के साथ-साथ पैसा जोड़ने पर भी आप विशेष ध्यान देंगे। कार्यस्थल पर आपके काम की खूब प्रशंसा होगी। होली के आसपास का, खासकर बाद का समय अनेक अवसर दिलाएगा।
सुना होगा, डर के आगे जीत है, इसी का अनुभव आगे करते जाएंगे। अतिरिक्त आमदनी बढ़ेगी, अचल संपत्ति विशेष फायदा कराएगी। निवेश करते समय विशेष सावधानी बरतें। शिक्षा, कला आदि क्षेत्र से संबंधित जातकों को बहुत बड़ी कामयाबी मिलेगी। अपनी वाणी पर नियंत्रण रखें और दुस्साहस से बचें। इस होली पर सफेद, नीले, आसमानी या हरे रंग से होली खेलना शुभ फलों में वृद्धि करेगा। मकर जातक शनि के प्रभाव में रहते हैं तो काले रंग से दूर रहें। अगली भाग्यशाली राशि है तुला राशि। तुला राशि वाले जातकों के लिए ये पर्व अनेक प्रकार से लाभदायक स्थितियां बनाने वाला रहेगा। रोजी रोजगार में तरक्की करेंगे, व्यापारिक लाभ होगा। नौकरी पेशा जातक पदोन्नति की उम्मीद कर सकते हैं। प्रेम और काम दोनों में आपको भाग्य का भरपूर समर्थन हासिल होगा। यदि आप कोई नए कार्य का आरंभ करना चाहते हैं तो ये समय अनुकूल है और आर्थिक लाभ दिलाने वाला रहेगा। पारिवारिक और सामाजिक संबंधों में सुधार होगा। साझेदारी में अगर व्यवसाय करते हैं तो जागरूक रहें। किसी पर किसी भी तरह का अंधविश्वास करना भारी पड़ सकता है। अपनी प्रतिभा और कौशल पर भरोसा करें। वाहन खरीदने या बेचने के लिए अच्छा समय है। जमीन जायदाद में निवेश सफलता दिलाएगा, लेकिन पैतृक संपत्ति को बेचने के विचार से दूर रहें। सोने, चांदी आदि धातुओं में निवेश करने से बचें। इस समय घर में बड़ी जिम्मेदारी आपको निभानी पड़ सकती है। वैवाहिक जीवन खुशहाल रहेगा। संतान सुख में वृद्धि के योग हैं जो आपको खुशियां देकर जाएंगे। तुला राशि के जातकों पर शुक्र का प्रभाव होता है। आप सफेद, गुलाबी, नीला या किसी भी चमकीले रंग से होली खेलें, ये आपको मिलने वाले शुभ फल बढ़ाएगा। अगली यानी जो पांचवी भाग्यशाली राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि वालों के लिए ये होली का पर्व माँ लक्ष्मी की किसी सौगात से कम नहीं है। इस बार की होली आपके भाग्य में वृद्धि करेगी। आय के स्रोत बढ़ेंगे, आर्थिक संपन्नता लाने का मार्ग दिखने लगेगा। इस काल में जीवन शैली के स्तर को बेहतर करने की कोशिश में लगे रहेंगे। भवन वाहन का सुख प्राप्त होगा। भौतिक सुखों की चाहत बढ़ेगी। व्यापार व्यवसाय में नियमितता आएगी। गुण ज्ञान की प्राप्ति होगी।
थोड़ी परेशानी महसूस कर सकते हैं। शत्रुओं पर भारी पड़ेगी। शत्रु भी मित्र बनने की कोशिश करेंगे। पिता का साथ मिलेगा। दाम्पत्य जीवन ठीक ठाक रहेगा। स्वास्थ्य की स्थिति पहले से बेहतर रहेगी। मीन राशि के स्वामी बृहस्पति हैं, तो इस होली पर पीला, सफेद, गुलाबी और हल्का लाल रंग आपके जीवन में सकारात्मकता बढ़ाएगा। अब दोस्तों, अगली खुशकिस्मत राशि है मिथुन राशि। आपके लिए ये होली खुशियां भरी साबित होगी। होली की खुशियों का रंग कई दिनों तक आप पर चढ़ा रहेगा। हर काम में सफलता प्राप्त होने के आसार रहेंगे। इस काल के उपरांत से आपके जीवन में सकारात्मकता आने लगेगी। हर क्षेत्र में सफलता प्राप्त होगी। इस अवधि में आपको लाभ लाभ प्राप्त करने के कई अवसर हाथ लगेंगे। इस राशि वालों के लिए राहु का राशि परिवर्तन आर्थिक रूप से फायदेमंद रहने वाला है। आपको अकस्मात कहीं से धन लाभ होने की संभावना है। इस दौरान कारोबार में बड़ी तरक्की के योग हैं। जिम्मेदारियां बढ़ सकती है। कला क्षेत्र से जुड़े लोगों को ये समय बड़ी सफलता दिलाएगा। ये पर्व तो आपके लिए बेहद लाभकारी सिद्ध होगा। इस दौरान कार्यस्थल पर आपके काम की सराहना होगी। नौकरी में बदलाव के लिए ये समय अच्छा है। साक्षात्कार में सफलता मिलेगी। मिथुन जातकों पर बुध का प्रभाव रहता है। इस राशि के जातक नीले या हरे रंग से होली खेलें, ये शुभता दिलाएगा। तो बड़ी ही लाभदायक स्थितियां बनी हुई है। अब दोस्तों, अगली खुशकिस्मत राशि है कुंभ राशि। कुंभ राशि के जातकों के लिए ये होली बेहद शुभ होने वाली है। समय का सदुपयोग करते हुए अपने करियर पर ध्यान दें। अच्छे योग बन रहे हैं, ऊंचाइयों तक पहुंचाएंगे। धन वृद्धि होगी। विदेश यात्रा पर जाने का सपना पूरा हो सकता है। होली के बाद नए काम शुरू करें, सफलता मिलेगी। इस बार आपके जीवन में एक साथ खुशियां आएगी। घर में सदस्यों के बीच प्रेम व मधुरता रहेगी। जो भी जातक नौकरी की तैयारी में लगे हैं, उन्हें नौकरी मिलने का योग बन रहा है। होली पर कुंभ राशि वाले हरे रंग अपने इष्ट भगवान को लगाएं और हरे रंग से होली खेलें। इन राशि वाले जातकों के लिए तो सारी परेशानियों को भूल जाइए और रंगों के उत्सव में डूब जाइए। आप सभी को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं।
आज के लिए बस इतना ही। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों को शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर बेल आइकॉन दबाइएगा ताकि आने वाला नॉलेजेबल वीडियो आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों, हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thanks for watching my video.